जय हिंद बच्चों, आज चौदह मई 2020 है और क्लास टेंथ में mathematics के लिए हम जो चैप्टर स्टार्ट कर चुके हैं वो है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। क्या होता है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, इसके बारे में हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। हमने जो एक्सरसाइज स्टार्ट की थी वो थी 3.3 और 3.3 में अब हम कौन से क्वेश्चन को स्टार्ट करने वाले हैं वो है क्वेश्चन नंबर थर्ड का थर्ड पार्ट। जरा एक बार क्वेश्चन को पढ़ते हैं, क्या कहा है क्वेश्चन में, और उसके अकॉर्डिंग हम दो इक्वेशंस को बनाएँगे और फिर उनको हम प्रतिविस्थापन विधि से, मतलब सब्स्टिट्यूशन मेथड से हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो बच्चों, क्वेश्चन आपके सामने है। एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छह गेंदें अड़तीस सौ रुपए में खरीदी और बाद में उसने तीन बल्ले और पाँच गेंदें फिर से खरीदी सत्रह सौ पचास रुपए में, और आपको प्रत्येक बल्ले तथा प्रत्येक गेंद का मूल्य ज्ञात करना है। क्वेश्चन सिंपल है, ठीक है, दो स्टेटमेंट है तो दो इक्वेशन बनेंगी। क्या लिखा है स्टार्टिंग में, जरा स्टार्टिंग में देखते हैं। कोच ने सात बल्ले और छह गेंदें खरीदी, तो हम पहले क्या करेंगे, एक बल्ले और एक गेंद का मूल्य मान लेते हैं, ठीक है, तो हमें इक्वेशन बनाने में आसानी रहेगी। तो हम लिखेंगे माना कि एक गेंद का मूल्य है, हमने ले लिया वाई रुपए, ठीक है, और माना कि एक बल्ले का मूल्य है, हमने ले लिया एक्स रुपए। ठीक हो गए बच्चों, तो हमने मान लिया सिंपल। अच्छा, यहाँ पर कुछ चीज हम करेंगे, इसलिए मैंने लाइन बना ली। यहाँ पर क्या करेंगे, अब जरा दो स्टेटमेंट देखते हैं। पहली स्टेटमेंट क्या है, उसने सात बल्ले, किसने, कोच ने सात बल्ले और छह गेंदे खरीदी। बस इतना ही देखो, सात बल्ले और छह गेंदे खरीदी है। एक बल्ले का दाम कितना है, हमने कितना माना है, एक बल्ले का दाम माना कि एक बल्ले का मूल्य है एक्स, एक बल्ले का एक्स, दो बल्ले का टू एक्स, तीन बल्ले का तीन एक्स। तो भाई उसने सात बल्ले खरीदे, सात बल्ले का मूल्य कितना होगा, सेवन एक्स, ठीक है। अच्छा, साथ में छह गेंदें भी खरीदी हैं, एक गेंद का जो मूल्य है वो है वाई रुपए, दो गेंदे का टू वाई, तीन गेंदों का तीन वाई, गेंदे खरीदी छह, तो छह गेंदों का मूल्य हो गया छह वाई। तो उसका मतलब सात बल्लों का मूल्य इतना चुकाएगा, छह गेंदों का मूल्य इतना चुकाएगा, तो कुल कितना चुकाएगा, इतना। किसको चुकाएगा, दुकानदार को। तो हमारे अकॉर्डिंग उस कोच ने दुकानदार को कितना पैसा देना है, वो देना है seven x plus six y equal to, ये तो हमारे अकॉर्डिंग इतना चुकाएगा, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना चुकाना है वो है अड़तीस सौ रुपए, जो कि है हम यहां पर लिख देते हैं। ये हमारे पास पहली इक्वेशन बन चुकी है। ठीक हो गया बच्चों।
तो अब हम पढ़ेंगे हमारी दूसरी इक्वेशन। दूसरी इक्वेशन नहीं मतलब दूसरी स्टेटमेंट पढ़ेंगे। दूसरी स्टेटमेंट क्या है, ये नीचे लिखी हुई है। बाद में उसने तीन बल्ले और पाँच गेंदें खरीदी। फिर से वही बात, एक बल्ले का मूल्य कितना लिया है हमने? एक्स। तो भाई दो बल्ले का कितना होगा? टू एक्स। तीन बल्ले का तीन एक्स। तो इसका मतलब हो गया तो तीन बल्लों का वो इतना मूल्य चुकाएगा। कितना भाई? तीन एक्स। कौन चुकाएगा? कोच। किसको? दुकानदार को। और एक गेंद का मूल्य कितना है हमारे पास? वाई। तो पाँच गेंदें भी तो खरीदी हैं, तो पाँच गेंदों का कितना चुकाएगा? फाइव वाई। तो तीन गेंदों का इतना चुकाया, तीन बल्लों का इतना चुकाएगा, पाँच गेंदों का इतना चुकाएगा, कुल कितना चुकाएगा? ये तो चुकाएगा भाई। तो इसका मतलब हो गया कि three x plus five y equal to, ये तो हमारे अकॉर्डिंग चुकाएगा क्योंकि इक्वेशन बननी है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना चुकाना है? सत्रह सौ पचास। तो ये आपका इतना चुकाए, सत्रह सौ पचास, एक जीरो लग गया एक्स्ट्रा। तो इस तरीके से हमारे पास ये दो समीकरण बन चुके हैं। अब इसके बाद क्या? इसके बाद हमें इन दो समीकरणों को सॉल्व करना है। मैंने इसको फर्स्ट मान लिया, इसको सेकेंड। अब हम इन दोनों को यहाँ पर सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने का तरीका आपको पता है, कौन सा मेथड हमारे पास है, कौन सा मेथड अब तक हम यूज कर चुके हैं, वो है हमारे पास सब्स्टिट्यूशन मेथड। सब्स्टिट्यूशन मेथड करना है, कैसे करेंगे हम? तो हम समीकरण, समीकरण एक से, समीकरण एक से हम x का मान निकालते हैं। तो x का मान कैसे निकालेंगे हम? सेवन एक्स को यही रखेंगे, सिक्स वाई को वहाँ शिफ्ट करेंगे तो क्या बन जाएगा? Seven x equal to thirty eight hundred minus six y, और ये जो x का सेवन है ये फिर नीचे आ जाएगा, तो हमारे पास x हो जाएगा thirty eight hundred minus six y over seven. इस तरीके से हमारे पास x का मान निकल गया है। मैं इसको इक्वेशन नंबर थर्ड एज्यूम कर लेता हूं। मेरे पास ये थर्ड इक्वेशन मैंने इसको मान लिया है। अब मैं क्या करता हूं, x के इस मान को हम यहां पर रखते हैं इस x की जगह पर, तो हम लिखते हैं समीकरण थ्री को समीकरण दो पर रखने पर हमें इस तीन, ये जो x का मान है इसको यहां रखना है ना, यही मैंने यहां पर भी लिखा हुआ है। तो रखते हैं जरा क्या बनता है। पहले लिखेंगे थ्री एक्स की जगह हमारे पास हो जाएगा थर्टी एट हंड्रेड, साथ में minus six y over seven bracket close plus five y equal to one seven five zero. ठीक हो गया। अब सिंपल ये है कि थ्री को अंदर आपको मल्टीप्लाई करना है। थ्री को इससे मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी एट हंड्रेड से तो ये बनता है जीरो जीरो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, टू ऊपर गया थ्री नाइन टेन इलेवन। आप भी चेक कर लेना, ग्यारह हज़ार चार सौ बन रहा होगा ये। माइनस थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करो, थ्री सिक्स से कितना हो गया? एटीन वाई ओवर सेवन, और साथ में क्या है? प्लस फाइव वाई, मैंने इसके नीचे वन लगा दिया। कई बार बच्चों को थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है एलसीएम लेने में, मतलब एक संख्या परिमेय रूप में है और एक आपका पूर्ण रूप में है तो ऐसे दिक्कत हो जाती है। तो अब एलसीएम लेने में उन्हें आसानी होगी। कैसे लेना है एलसीएम? आसान तरीका है। जो यू अगर एलसीएम लेना आता है तो अपने हिसाब से करें, अगर आपको नहीं आता है तो फिर ऐसे करें। पहले सेवन को वन से मल्टीप्लाई कर लें तो ये बन गया हमारे पास सेवन, ठीक है। और अब वन को इन दोनों से मल्टीप्लाई करें, one one four double zero, फिर वन को इससे भी करें तो ये एटीन वाई आएगा। वन को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करो तो वही आता है। फिर सेवन को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया thirty five y equal to हमारे पास है सत्रह सौ पचास, इसके नीचे भी मैंने वन लगा दिया, ठीक है। नहीं लगाना चाहो मत लगाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर हमारे पास ये क्या है, one one four double zero minus eighteen y plus thirty five y कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस सेवनटीन वाई, ठीक हो गया। और ये प्लस सेवनटीन वाई हो गया। नीचे हमारे पास क्या है, नीचे हमारे पास सेवन है, इक्वल टू ये कितना है हमारे पास, ये है सत्रह सौ पचास ओवर एक। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, वन इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो यही दोनों वापस उतर जाएंगे, ठीक है। और यहाँ सेवन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो seven zero seven five thirty five three two five, ये कुछ ऐसा आएगा। आप भी चेक करके देखिएगा इतना ही आ रहा हो। सेवनटीन वाई को यहीं रखें क्योंकि वाई की वैल्यू निकालनी है, इस नंबर को हम यहाँ शिफ्ट करते हैं तो ये जाएगा one two two five zero minus one one four double zero, ठीक हो गया। सेवनटीन वाई इक्वल टू, अब इन दोनों को हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं, तो वन टू कितना है, टू फाइव ज़ीरो में से हम one one four double zero minus करेंगे तो इस तरह से आएगा फाइव एट, शायद ये आठ सौ पचास आ रहा है, आप भी चेक करेंगे। तो y आ गया आठ सौ पचास बट्टे सत्रह, ये आठ सौ पचास को सत्रह से कटो कट कर दूँ तो पचास आता है, तो y का मान हमारे पास पचास है। Y है क्या, एक गेंद का मूल्य है, तो एक गेंद का मूल्य अब आपके सामने है। अब एक गेंद का मूल्य आ गया, बल्ले का मूल्य निकालना है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, इस y के मान को या तो यहां रखो पहले वाले समीकरण में, या फिर यहां रखो दूसरे वाले समीकरण में, या फिर यहां रख दो तीसरे वाले समीकरण में। यहां रखना ज्यादा सूटेबल है, हम यहीं रखेंगे। तो आप लिखोगे यहां पर y, y के मान को समीकरण तीन पर रखने पर, ठीक है, अब समीकरण तीन पर हम रखते हैं और देखते हैं भाई क्या बनता है। तो हमारे पास क्या है ये x इक्वल टू अड़तीस सौ माइनस छः गुणा गुणा है छः गुणा y ना, तो y की जगह हमें पचास रखना है और नीचे हमारे पास क्या है वहाँ सेवन है, देख सकते हो सेवन है। तो इस तरीके से बन गया ये। अब x इक्वल टू, अब ये हो गया हमारे पास अड़तीस सौ माइनस इसको करो तो ये हो गया तीन सौ ओवर सात। अगर मैं अड़तीस सौ को इससे माइनस करूँ तो ये आता है मेरे ख्याल से पैंतीस सौ ओवर सात। आप भी करके देखेंगे। और पैंतीस सौ को अगर मैं सात से भाग करता हूँ तो ये आता है पाँच सौ। तो इस तरह से हमारे पास x आ गया। क्या है भाई x? एक बल्ले का मूल्य। और y क्या है? एक गेंद का मूल्य। इस क्वेश्चन में जो कहा था हमने वो फाइंड कर दिया और इस तरीके से ये क्वेश्चन फिनिश होता है। अब हमारे पास जो अगला क्वेश्चन है, अब हम उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो बच्चों, अब हमारे पास जो अगला क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन, एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी का भाड़ा भी सम्मिलित किया जाता है। 10 किलोमीटर की दूरी का भाड़ा एक सौ पचास रुपये है और 15 किलोमीटर की दूरी का भाड़ा एक सौ पचपन रुपये लिया गया है। आपको नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है वो निकालना है। कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन हमें समझ में नहीं आ रहा है, तो क्या करना है भाई, क्या चीज फाइंड करनी है, क्या निकालना है क्वेश्चन में, वो देखो। हर बार इस टाइप के क्वेश्चन में दो चीजें निकालने के लिए कहा होता है, तो एक को एक्स बोल दो, दूसरे को वाई बोल दो, करने में आपको आसानी होगी। तो हमारे पास दो चीजें मांगी यहाँ पर, नियत भाड़ा और दूसरा है प्रति किलोमीटर भाड़ा। तो पहले हम मान लेते हैं, फिर इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो हमारे पास ये है क्वेश्चन नंबर थर्ड का फोर्थ पार्ट। हम ले लेते हैं कि माना कि नियत भाड़ा है रुपए एक्स, ये एक मान लिया, ठीक है। दूसरा हम क्या मानते हैं, माना कि प्रति किलोमीटर भाड़ा है रुपए वाई। तो यहाँ पर ये दो चीजें आपको जरूर ध्यान में रखनी है कि आपने नियत भाड़ा क्या माना है और प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या माना हुआ है, ठीक है। अब जैसे मैं आपको बता चुका हूं, जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट होती है उससे आपको दो इक्वेशंस बनाने में हेल्प होती है। तो यहाँ पर भी आपसे दो इक्वेशन बनेंगे। तो हमारे पास जो पहली स्टेटमेंट है, जरा मैं पहली स्टेटमेंट दिखाता हूं और उसके बेसिस पे इक्वेशन बनाने की कोशिश करता हूं। पहली स्टेटमेंट क्या है, दस किलोमीटर की दूरी का भाड़ा एक सौ पांच रुपए है, ये आपके पास पहली स्टेटमेंट है। नियत भाड़ा क्या होता है, क्या है समझाता हूं। जैसे मान लो एक टैक्सी में बैठ गए, ठीक है, टैक्सी वाले से आपने पूछा भाई दस किलोमीटर कितना लोगे, उसने कहा भाई कि मैं आपसे इतना रुपए लूंगा, ठीक है। तो उसने कहा कि भाई दस किलोमीटर का मैं तुमसे सौ रुपये ले लेता हूँ, ठीक है। तो वो बोलेगा कि भाई एक्चुअल जो लेना है पैसा मैंने तो वो आपसे नब्बे रुपये लेना है, लेकिन दस रुपये एक फिक्स्ड जो है वो फेयर है ही, फिक्स्ड भाड़ा तो आपको देना ही पड़ेगा। मतलब एक्चुअल जो था किलोमीटर के हिसाब से वो नब्बे था और दस रुपए उसे एक्स्ट्रा देना ही था। तो उसने कहा कि भैया ठीक है, नहीं मैं दस किलोमीटर नहीं जाता हूँ, मैं बीस किलोमीटर जाता हूँ। तो उसने कहा भैया ठीक है, बीस किलोमीटर का आप एक सौ अस्सी दोगे और दस रुपए साथ में दोगे ही दोगे। मतलब तुम कितने भी किलोमीटर तय कर लो, चाहे एक किलोमीटर भी तय कर लो, दस रुपए नियत भाड़ा आपको देना ही देना है, प्लस प्रति किलोमीटर का हिसाब भी देना है। तो उस हिसाब से पहली बार में दस किलोमीटर की दूरी का भाड़ा कितना लिया? 105। तो उसने यह भाड़ा कैसे लिया होगा, जरा मैं आपको समझाता हूं। ठीक है, तो जो पैसेंजर है उसने नियत भाड़ा तो दिया ही दिया, साथ में एक किलोमीटर का वाई रुपए था, दो किलोमीटर का टू वाई, तीन किलोमीटर का तीन वाई, तो वो चला कितने किलोमीटर? दस किलोमीटर। तो दस किलोमीटर कितना दिया होगा? टेन वाई। तो इस तरह के दो भाड़े उसने दिए, तो कुल भाड़ा कितना दिया? एक्स प्लस टेन वाई। हमारे हिसाब से कितना दिया? एक्स प्लस टेन वाई। ठीक है, ये हमारे हिसाब से दिया। क्वेश्चन के हिसाब से कितना दिया? 105। तो नियत भाड़ा प्लस 10 किलोमीटर की दूरी का भाड़ा कुल बनता है 105 रुपए। तो इस तरीके से हमारे पास ये बन गई पहली इक्वेशन। अगर ये समझ में नहीं आया तो आप दूसरी स्टेटमेंट में आओ, तो शायद वहां समझ में आ जाए आपको। ये है 15 किलोमीटर की दूरी का भाड़ा कितना लिया? 155। अब अगर मान लो उससे 15 किलोमीटर जाना है तो 15 किलोमीटर तय करने के बाद वो एक्स रुपए तो देगा ही देगा, जिसको नियत भाड़ा कहा है वो देगा ही देगा। साथ में एक किलोमीटर का वाई रुपए लेता है टैक्सी ड्राइवर, दो किलोमीटर का टू वाई, तीन किलोमीटर का तीन वाई, चार का चार वाई, दस का दस वाई, ग्यारह का ग्यारह वाई, गया कितना? पंद्रह, तो पंद्रह का पंद्रह वाई। तो हमारे हिसाब से ये भी दिया उसने, ये भी दिया, तो कुल कितना दिया? कुल दिया एक्स प्लस पंद्रह वाई इक्वल टू कितना, कुल कितना है क्वेश्चन के हिसाब से 155। तो बच्चों ये हमारे पास दूसरी इक्वेशन बन गई। सॉल्व करना आसान है, हम इसको यहीं पर सॉल्व करते हैं। इसको हम दो पार्ट्स में यहाँ पर डिवाइड कर दे रहे हैं। ठीक है, ये हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, थोड़ा सा सॉल्व करने में हमें आसानी होगी। इजी है, ये वाला इजी है। कैसे करेंगे? वही पहली इक्वेशन से x का मान निकालकर दूसरी इक्वेशन में x की जगह रखेंगे। कैसे करेंगे? इस टेन वाई को यहां ले जाओगे, यहां पर लिखो समीकरण एक से, तो x ten को वहां भेजो, ये हो जाएगा one zero five minus ten y. ठीक हो गया, इसको हमने मान लिया थर्ड इक्वेशन, इसको हमने थर्ड इक्वेशन मान लिया। ठीक हो गया, अब इसको हम दूसरी इक्वेशन में जो x है उसकी जगह रखते हैं, तो हम कहेंगे x के मान को समीकरण दो पर रखने पर। ठीक हो गया। तो हमारे पास क्या बन गया? मैं इस x की जगह इस x को रखता हूँ तो क्या बनता है? 105 माइनस टेन वाई प्लस साथ में क्या है? 15y इक्वल टू ये है 155। आगे करो सॉल्व। तो ये तो 105 एज इट इज कॉपी कर दिया, minus ten y plus fifteen y होता है plus five y equal to one fifty five. अब मैं इसको यहाँ शिफ्ट करता हूँ तो फाइव वाई कॉपी कर दिया, इक्वल टू कॉपी कर दिया, 155 भी कॉपी कर दिया। यहाँ कौन आया उड़ते उड़ते? 105 आया था उड़ते उड़ते, ठीक है। अब मैं इन दोनों को माइनस कर देता हूँ, ये कितना आएगा? शायद 50 आ रहा है, और इसके बाद y हो जाएगा आपका पचास बट्टे पाँच, शायद कट भी रहा है, तो 50 को 5 से भाग करो कितना आएगा? 10। तो हमारे पास y का मान आ गया 10, ठीक है। Y के मान 10 को अब हमें कहाँ रखना है? जहाँ जहाँ आपको y मिल रहे हैं वहाँ वहाँ उसको ठूस दो। तो हम रखेंगे y इक्वल टू टेन को तीन पर रखने पर। अब एक चीज ध्यान दो, तुम इस y के जो मान है, हमें x और y दोनों का मान निकालना है ना, तो y का निकाल लिया तो अब किसका निकालना है? X का निकालना है ना। कहाँ कहाँ रख सकता हूँ इसको? यहाँ रख सकता हूँ, यहाँ रख सकता हूँ और यहाँ रख सकता हूँ। सूटेबल कहाँ है रखने में, ज्यादा फ्लेक्सिबल कहाँ है? वो यहाँ है, ठीक है। यहाँ रखता हूँ तो जल्दी आंसर आ जाएगा। कैसे आएगा? X equal to one zero five minus ten multiply कितना है भाई y? टेन है। तो x equal to one zero five minus ten से कितना होता है भाई? हंड्रेड होता है, और माइनस कर दो तो कितना आ गया? पाँच। थोड़ा सा फास्ट था मैं यहाँ पर, क्योंकि ये आप आराम से कर लोगे। आगे x और y, तो क्या क्वेश्चन खत्म हो गया? अरे नहीं बाबा, क्वेश्चन कहाँ खत्म हुआ? क्वेश्चन में तो एक पार्ट और है, लेकिन हमारा नियत भाड़ा निकल गया। भाई नियत भाड़ा किसको माना था? एक्स को ना। तो नियत भाड़ा मतलब पाँच रुपए। भाई वो तुम चाहे कितने भी दूर चले जाओ, पाँच रुपए उसने एक्स्ट्रा लेने ही लेने हैं आपसे। और प्रति किलोमीटर की दर क्या है? दस। तो अगर वो दो किलोमीटर जाना है तो दो किलोमीटर कितना पैसा लेगा? अगर मान लो तुम टैक्सी में बैठे और दो किलोमीटर जाना है तो दो किलोमीटर कितना पैसा लेगा? सिंपल सी बात है, एक किलोमीटर का वाई दस रुपए है, ठीक है, दो किलोमीटर का बीस रुपए। तो क्या बीस रुपए लेगा? नहीं भाई, उसने बीस रुपए भी लेना है प्लस नियत भाड़ा भी लेना है, तो कुल पच्चीस रुपए लेगा। ऐसा ही इसमें एक पार्ट में और कहा है, एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर की दूरी के लिए कितना भाड़ा देना पड़ेगा? तो हम लिखेंगे पच्चीस किलोमीटर के लिए दे भाड़ा कितना होगा दे भाड़ा? देखो, अगर 25 किलोमीटर जाना है तो पाँच रुपए तो दोगे ही दोगे भाई, हो गया। दूसरा, एक किलोमीटर का दस रुपए, दो किलोमीटर का बीस रुपए, तीन किलोमीटर का तीस रुपए, पच्चीस किलोमीटर का पच्चीस गुणा दस रुपए, तो कुल कितना देना पड़ा? पाँच प्लस ये हो गया दो सौ पचास और ये हमारे पास आ गया दो सौ पचपन, तो इतना रुपए कुल वो देगा। इस तरह से हमारे पास ये चौथा नंबर क्वेश्चन भी खत्म होता है। तो बच्चों अब हम देखेंगे हमारा fifth and last question of the exercise 3.3। तो बच्चों ये है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपके सामने। क्या कहा इसमें? पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात करनी है। क्वेश्चन इस टाइप वाले बहुत इजी होते हैं। क्यों कह रहा हूँ मैं? क्योंकि आयु वाले क्वेश्चन में क्या चीज निकालने के लिए कहा होती है हमेशा? वर्तमान आयु, मतलब इस टाइम, इस टाइम आपकी आयु कितनी है। ठीक है, इसको समझने के लिए कुछ बेसिक चीजें आपको जानना जरूरी है। अगर तुम्हारी वर्तमान आयु मान लो बारह साल है और तुमसे कहा जाए पाँच साल पहले तुम्हारी कितनी आयु थी, ठीक है, पास्ट में तुम्हारी आयु कितनी थी वो ही पूछ रहा है। तो अभी बारह साल है तो पाँच साल पहले कितनी रही होगी तुम्हारी? सिंपल है, अभी की आयु में पाँच साल माइनस कर दो। ऐसे ही अगर तुमसे कहा हो कि आने वाले पाँच साल में आपकी उम्र कितनी हो जाएगी, सिंपल सी बात है भैया, वर्तमान आयु जो है उसमें उतने ही साल जोड़ दो, उतने ही साल जोड़ दोगे तो भविष्य में आपकी उम्र कितनी होगी वो आ जाएगी, और घटा दोगे तो पास्ट में कितनी थी वो आ जाएगी। इसी के बेसिस पे करेंगे इस क्वेश्चन को। तो इसके लिए सबसे पहले हमें वर्तमान आयु माननी ही पड़ेगी, ये आप ध्यान रखें इन क्वेश्चन में। खास बात यह है, क्वेश्चन नंबर थर्ड का ये हमारा फिफ्थ पार्ट है। तो हम यहाँ पर क्या लेके चलेंगे, माना कि, माना कि जैकब की वर्तमान आयु है एक्स, माना कि उसके पुत्र की वर्तमान आयु है वाई। हमने दोनों पिता पुत्र की वर्तमान आयु मान ली है, ठीक है। ये चीज आपको जरूर ध्यान रखनी है कि वर्तमान आयु का ही खेल है यहाँ पर सारा कुछ। हमने वर्तमान आयु यहाँ पर मान ली है, ठीक है। तो उसके पुत्र की वर्तमान आयु क्या है हमने मान ली है। अब इसके बाद क्या करना है, उसके पुत्र की वर्तमान आयु मान ली है। अब क्वेश्चन में सारा खेल है कि इसमें दो चीजें कही, एक पाँच वर्ष बाद मतलब आने वाले पाँच साल के बाद, और दूसरा क्या है पाँच वर्ष पूर्व। तो इन दोनों टाइम पर उन दोनों की आयु का कंपैरिजन दे रखा है। मतलब पाँच वर्ष बाद आने वाले पाँच साल में उन दोनों की जो उम्र होगी, ठीक है, कौन किससे कितना गुना होगा, ये मतलब है। जरा समझते हैं इसको ढंग से। मैं पहले यहाँ पर एक लाइन यहाँ पर बना लेता हूँ ताकि हमें करने में आसानी हो। अच्छा, तो अब मैंने क्या करना है, पहले यहाँ लिखूँगा मैं पाँच वर्ष बाद, पहले तो ये चेक करो कि पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु कितनी होगी। होगी कहा मैंने, है ना, भविष्य की बात कर रहे हैं। तो जैकब की आयु कितनी होगी, ठीक है, तो जैकब की आयु होगी, अभी कितनी है जैकब की, एक्स, तो पाँच साल बाद कितनी हो जाएगी उसकी, एक्स प्लस, बताया था आपको, आप सिर्फ ऐड करोगे, ठीक है। इसी तरीके से उसके पुत्र की आयु कितनी, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये होगी आपके पास कितना, अभी कितनी है वाई ना, पाँच साल बाद कितनी होगी, जो अभी है उसे पाँच जोड़ दो, ये दोनों की आयु आ गई। अब क्वेश्चन में ये कहा है कि जो उनकी पाँच वर्ष बाद आयु है उन दोनों के बीच में कुछ रिलेशन है। क्या है, जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी है। तीन गुनी का मतलब होता है तीन से गुणा करना। किसको गुणा करोगे भाई, दूसरी बारी में किसको लिखा है, पुत्र की आयु से तीन गुनी, मतलब पुत्र की आयु को तीन से गुणा करना है। तो अब जैसी स्टेटमेंट लिखी हुई है मैं उसी के हिसाब से एक इक्वेशन बनाता हूं। पहले क्या लिखा है, जैकब की आयु, ये नहीं लेना भाई, ये क्योंकि स्टार्टिंग में कह दिया पांच वर्ष बाद, तो पांच वर्ष बाद जैकब की आयु, तो क्या है आयु, एक्स प्लस फाइव ना, तो ये लिखते हैं हम एक्स प्लस फाइव। फिर क्या लिखा है, उसके पुत्र की आयु, ये लिखा है वाई प्लस फाइव। फिर क्या लिखा है, तीन गुनी, तो तीन गुनी का मतलब है गुणा कर दो तीन से। अब इनको सॉल्व करो, आपके पास इक्वेशन का निर्माण हो जाएगा। ये हमारे पास आ गया x plus five equal to three को इससे मल्टीप्लाई कर लो, ये हो जाएगा three y plus three five तक कितना हो गया फिफ्टीन। इसको मैं यहां शिफ्ट करता हूं, इसको वहां लेके जाता हूं, तो क्या बनेगा जरा देखेंगे। एक्स तो कॉपी कर दिया, थ्री वाई को यहां लाओगे तो ये जाएगा माइनस थ्री वाई, फिफ्टीन को वहीं रहने दिया, फाइव को वहां शिफ्ट किया तो कितना आएगा माइनस फाइव। तो आपके पास आ गया x minus three y equal fifteen minus five कितना होता है भाई, ये होता है टेन। हमारे पास पहली समीकरण का निर्माण हो चुका है। तो पांच वर्ष बाद का पता लग गया ना। अब हम यहां करेंगे पांच वर्ष पूर्व, मतलब अब यहां माइनस करना है क्योंकि पास्ट की बात कर रहे हैं। तो पांच वर्ष पूर्व जैकब की आयु, मैंने पांच वर्ष पूर्व क्यों लिया, क्योंकि मैं नेक्स्ट स्टेटमेंट पे आ चुका हूं, उसमें पांच वर्ष पूर्व ही लिखा हुआ है। तो पहले जैकब की आयु कितनी रही थी, तो जैकब की आयु अभी कितनी है एक्स, पांच वर्ष पहले उसकी थी एक्स माइनस फाइव। इसी तरह उसके पुत्र की आयु अभी कितनी है वाई, तो पहले कितनी थी वाई माइनस फाइव। इन दोनों के बीच में कंपैरिजन है, दिया हुआ है। कहां लिखा है, जैकब की आयु पांच वर्ष पूर्व जैकब की आयु कितनी थी एक्स माइनस फाइव।
उसके पुत्र की आयु की सात गुनी, बता चुका हूँ सात गुनी का मतलब सात को गुणा करना है। किससे करना है? पुत्र की आयु से। तो लिखो भाई, पहले पुत्र की आयु लिखो और फिर उसको गुणा कर दो सात से, सिंपल है। ठीक हो गया। तो इस तरीके से बन गया है। और अब हमारे पास x minus five y minus five गुणा सेवन है, सॉल्व करते हैं। X minus five equal to seven को y से करो कितना? सेवन वाई, सेवन को फाइव से करो सेवन थर्टी फाइव। तो ये x minus five equal to seven y minus, हम वापस कॉपी कर दिया। इसको वहां शिफ्ट करते हैं और इसको यहाँ ले आते हैं। तो x minus seven y equal to minus thirty five plus five है, लिखा x minus seven y equal to, इन दोनों को सॉल्व करते हैं, शायद हमारे पास माइनस थर्टी आता है। तो क्या आपको मिला? आपको दो इक्वेशंस मिल गई हैं। इसको फर्स्ट बोल देता हूँ, इसको सेकंड। लेकिन एक सरप्राइज है, इसको मैं सॉल्व नहीं करने वाला हूँ क्योंकि ये भी वैसे ही सॉल्व होंगे जैसे हमने पिछले वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया था। तो बच्चों you have to try yourself, ठीक है। तो ये हुआ आज तक की वीडियो। तो एक्सरसाइज 3.3 हमने we have completed. So finally हम इस वीडियो को एंड करते हैं। तो बच्चों अगर ये वीडियो आपको सही लगती है तो आप लाइक ज़रूर करें और जिस बच्चे को ज़रूरत हो उसको इसको शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि डेली की डेली आपको ये वीडियो मिलती रहे। ठीक है, जय हिंद।